नमस्कार, आप सभी का हमारे चैनल JAIGURUDEV UTTARAKHAND में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का ये विशेषांक बड़ा ही अद्भुत होने वाला है, बहुत ही जानकारियों को समेटे हुए है। तो आइए बिना समय व्यर्थ किए हुए लेकर चलते हैं आपको आज के अद्भुत विशेषांक की ओर। महाराज जी की अनेकों अद्भुत शिक्षाओं में जन परमार्थ और लोगों को, समाज को एक ऐसी नई सीख सदैव प्रदान की गई है जिसमें समाज के हितकारी और मनुष्य को किस प्रकार से एक अद्भुत जीवन जीना चाहिए उनकी शिक्षाओं में साफ तौर पर झलकता है। लेकिन महाराज जी ने कुछ शिक्षाएं इतनी अनमोल दी हैं, यदि हम जीवन में उन शिक्षाओं को शामिल करते हैं तो हम अपने जीवन को पूर्णतः बदल सकते हैं, जीवन में एक ऐसा परिवर्तन ला सकते हैं जो दूसरों के लिए भी एक मिसाल कायम कर सके। ऐसी ही कुछ अद्भुत शिक्षाओं में से एक अद्भुत शिक्षा आज आपके साथ साझा करेंगे, जो यदि आप अपने जीवन में शामिल करते हैं निश्चित तौर पर आपको बड़ी ही कल्याणकारी ये शिक्षा लगेगी और अपने जीवन में एक नए आयाम को आपको प्राप्त करने में सहायक होगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, महाराज जी सदैव श्री राम नाम का जाप किया करते थे और अपने सभी भक्तों को श्री राम नाम के जाप करने की हमेशा शिक्षा प्रदान करते थे। महाराज जी कहते हैं कि इस पूरी सृष्टि का सबसे महत्वपूर्ण, सबसे शक्तिशाली और सबसे सिद्धिवर्धक जो मंत्र है, महामंत्र है, वह श्री राम नाम का जाप है। आप सबने अवश्य सुना ही होगा और आप सभी जानते भी होंगे। बहुत सामान्य सी बात है, महाराज जी श्री राम जी के अनन्य भक्त हुए हैं, श्री हनुमान जी के अनन्य भक्त हुए हैं। तो महाराज जी सदैव श्री राम नाम का जाप जब भी उन्हें जितना भी समय मिलता था उसमें करते थे और अपने अनन्य भक्तों को भी करने के लिए कहते थे। अब इसमें महत्वपूर्ण क्या है? महाराज जी कहते हैं कि मनुष्य का जीवन यदि देखा जाए तो मनुष्य एक ऐसा जीव है जो इस सृष्टि पर सबसे बुद्धिमान है, जो अपनी बुद्धिमत्ता से सब कुछ प्राप्त कर सकता है। मनुष्य के लिए इस दुनिया में कोई भी प्रसाद प्राप्त करना असंभव नहीं है। महाराज जी कहते हैं ये बात तो इतनी गूढ़ है, इतनी बड़ी है, लेकिन इसमें समझने योग्य क्या है? इसमें समझने योग्य यही है कि यह जो मनुष्य जीवन है यह हमें कुछ समय के लिए, या यूं कह लीजिए कि कुछ सीमित समय तक के लिए ईश्वर ने प्रदान किया है।
आज का जो जनजीवन है वह इतना व्यस्त है, यदि आप देखें तो प्रत्येक जन अपने कारोबार में, अपने व्यवसाय में, अपनी नौकरी में या अपने अपने कार्य में इतना मशगूल है, इतना व्यस्त है कि उसके पास ईश्वर को सुमिरन करने का, ईश्वर को याद करने का, ईश्वर को पूजा विधि विधान प्रदान करने का समय बहुत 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 सीमित है। देखिए, ये बात हो गई ना कि सीमित में से भी सीमित समय है आपके पास। और वैसे हम लोग क्या कहते हैं कि ईश्वर सबसे महान है, हम आस्तिक हैं, ईश्वर को बहुत मानते हैं, ईश्वर के प्रति असंख्य श्रद्धा रखते हैं, असंख्य भाव रखते हैं और ना जाने क्या क्या हम कहते हैं। लेकिन यदि हम अपने मन के भीतर झांक कर देखते हैं तो क्या हम कुछ समय ईश्वर के लिए ऐसा निकाल पाते हैं पूरे दिन में? तो उत्तर आपके सामने खुद आ जाएगा। कहने का आशय यही है कि यह सीमित समय जो ईश्वर ने हमें अनमोल जीवन दिया है, जीवन तो अनमोल है ही, क्योंकि जीवन हमारा इतना अनमोल है कि हम इस जीवन के रहते ईश्वर को समझ पाने का प्रयास तो कर सकते हैं, लेकिन इस सीमित समय में, इस कम समय में, बहुत ही सूक्ष्म लघु समय में हम ईश्वर को याद कर, कितना करते हैं, ईश्वर को याद करने के लिए कितना समय निकालते हैं, यह तो हमारे हाथ में है। कोई नहीं जानता किसको ईश्वर ने कितनी जीवन अवधि दी हुई है और ये हमारे हाथ में नहीं है। लेकिन हमारे हाथ में यह तो है कि हम ईश्वर के लिए कुछ समय निश्चित निकालें अपने जीवन से। यदि हम अपने सीमित समय से भी एक सीमित निश्चित कर लेते हैं कि इतना समय मुझे ईश्वर के लिए देना ही देना है, तो उस समय का हम सदुपयोग कैसे कर सकते हैं? हम उसका सदुपयोग ऐसे कर सकते हैं कि जैसे महाराज जी कहा करते हैं कि सदैव जितना भी समय मिले, श्री राम जी का नाम इतना अमूल्य है, इतना शक्तिशाली है, इतना प्रभावशाली है कि जितना नाम का सुमिरन आप करते हैं, जितना नाम जाप आप करते हैं, उतने जीवन में पुण्यों को आप जोड़ते जा रहे हैं। श्री राम जी के नाम को महज श्री राम जी के नाम को लेने से इतनी सिद्धियां प्राप्त हो सकती हैं, इतनी बुद्धिमत्ता हासिल हो सकती है, इतना कार्य संभव आप करा सकते हैं कि जिसकी कोई सीमा नहीं है। समय सीमित है जीवन का, लेकिन असीमित शक्तियां हैं, असीमित प्रभाव है श्री राम जी के नाम को जपने का। महाराज जी ने यदि श्री राम जी के नाम को महामंत्र कहा है तो यूं ही नहीं कहा। महामंत्र का आशय होता है कि सृष्टि का सबसे महत्वपूर्ण, सबसे शक्तिशाली, प्रभावशाली वह मंत्र जिसके प्रभाव से कोई भी प्रसाद जीवन में प्राप्त किया जा सकता है और इस कार्य के लिए कोई नहीं चाहेगा कि मेरा अमुक कार्य पूरा ना हो। हर कोई चाहेगा कि मेरे प्रत्येक अमुक कार्य बने, प्रत्येक कार्य बने, लेकिन समय कोई नहीं भी देना चाहता, समय कोई नहीं देना चाहता। हम मानते हैं कि व्यस्त तो हम जीवन में हैं ही, प्रत्येक मनुष्य इस जीवन में यदि हमने कलयुग में जन्म लिया है, ईश्वर का कहना है कि एक कर्म भूमि है तो कर्म तो करना ही पड़ेगा। कर्म से विमुख होकर हम जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते। यह मंत्र है कलयुग में जीवन यापन का। लेकिन इस कलयुग में भी बुद्धिमान पुरुष वही है, बुद्धिमान महिलाएं वही हैं, बुद्धिमान बालक वही हैं जो इस बात को समझकर भी एक सीमित समय निकालें ईश्वर के लिए। यदि हम ईश्वर के लिए कुछ सीमित समय निकालकर उसका सदुपयोग करते हैं, महामंत्र का जाप करते हैं, श्री राम नाम का जाप करते हैं, तो आप पाएंगे कि आपके जो बाकी कार्य हैं उनकी देखरेख, उनका मार्गदर्शन स्वयं ईश्वर अपने हाथों में ले लेते हैं। इसीलिए महाराज जी ने इतनी छोटी सी बात को यदि आप गूढ़ता के साथ समझें, महाराज जी ने क्यों कहा है श्री राम नाम को, श्री राम नाम को जो उन्होंने मंत्र कहा है, महामंत्र कहा है, क्यों कहा है, उसके पीछे कारण यह है। आज मैंने आपको थोड़ा संक्षेप में बताने का प्रयास किया है। इसी क्रम को मैं और आगे लेकर इस पर और गूढ़ता से आपके साथ चर्चा करूंगा किसी अन्य क्रमांक में। लेकिन कुल इस विशेषांक का जो निचोड़ है वह यही है कि समय निकालिए, समय निकालिए। आप समय निकालेंगे ईश्वर के लिए तो ईश्वर सदैव आपके लिए समय निकालेंगे। और ईश्वर यदि किसी मनुष्य के लिए समय निकाल रहे हैं तो वह मनुष्य इतना महान है, वह मनुष्य इतना सिद्धि प्राप्त किया हुआ है, या उसने ईश्वर को इतना आकर्षित कर लिया है कि वह खुद महाराज जी के प्रभाव में, ईश्वर के प्रभाव में, ईश्वर को जोड़कर अपने साथ चल रहा है। तो इससे बड़ी बात कोई नहीं हो सकती। तो आज सभी दर्शकों से मैं अनुरोध करता हूं कि समय निकालिए अपने जीवन में। जब आप समय निकालेंगे तब आप जीवन को एक शैली के साथ जीना प्रारंभ करेंगे। और ईश्वर को प्राप्त करने के लिए जो जन समय निकाल रहे हैं वे समय व्यर्थ नहीं कर रहे, वे इस जीवन का सदुपयोग कर रहे हैं। और जीवन का सदुपयोग इसी में है कि स्वयं को ईश्वर के चरणों में समर्पित कर दीजिए, क्योंकि जो सर्वस्व है उसमें से आप सूक्ष्म भी नहीं है और प्रत्येक कण में ईश्वर विद्यमान है। इस बात को यदि आप मस्तिष्क में रखते हैं तो निश्चित तौर पर आप जीवन में कभी असफल नहीं होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। तो आइए इस क्रमांक को यहीं पर विराम देते हैं, मिलते हैं अगले क्रमांक में। तब तक के लिए जय श्री राम, जय गुरुदेव, जय उत्तराखंड।